हमारी आबादी बन चुकी है लेकिन चीन एक एजिंग कंट्री है एजिंग पॉपिलेशन है व्रिद वस्ता के तरफ जा रही है और हम भारत की बात करें तो सत्तर प्रतिशत हमारी जन्ता 35 वर्ष के आयू से कम है आज पूरे विश्व में वो खजाना मानव संसादन की पूंजी की अगर किसी भी देश के पास है तो वो भारत के पास है 70 प्रतिशत जन्ता मतलब 90 करोड आबादी 90 करोड आबादी मतलब United States of America की तीन गुना आबादी 90 करोड मतलब संयुक यॉरप की डेड़ गुना आबादी ये खजाना मेरे भारत के पास है आपके रूप में और इसी को देखकर इसी को सोचकर प्रधान मंत्री जी ने निन्ने लिया कि एक वर्ष में 10 लाख सरकारी नौकरियां हम देंगे और शुरुवात हुई धन्ते रस के सुब दिन पर और हर माँ 75,000 नौकरी के अफसर 70,000, 71,000 इस महा 70,000 केवल नौकरी के अफसर नहीं आपको समझना चाहिए हमको समझना चाहिए भारत माता को स्थापित करने के अफसर आज शिर्जित हुए हैं प्रधान मंत्री जी के द्वारा अनेक योजना हैं प्रधान मंत्री कौशल योजना स्टेंड अप इंडिया योजना जहां एक करोड़ तीस लाक लोगों को राशी दी गई अपनी शुरुवात करने के लिए उसी के साथ भारत सरकार के स्टेंड अप इंडिया की योजना स्किल इंडिया की योजना और अभी अभी मन की बाग की सववी एपिसोड में प्रधान मंत्री जी ने स्वयम संदर दिया आधर्णिय विजय शांती जी का उत्तर पूर्वी राजय में हैती कैसे लोटस कमल को लेकर उसके फाइबर को इस्तमाल करके कैसे हैंडलूब और हैंडिक्राफ का नया एक प्रयोग उन्होंने शुरूआती है सांगवान जी का संदर दिया हेल्दी हिमालिया फाउंडेशन जो उन्होंने स्तापित किया है स्वच्चता के लिए तो नए प्रयोग नहीं सोच नहीं विचारधारा यह शमता किसी और के पास नहीं है यह शमता केवल मेरे युवापीडी के पास है तो आज जो नियुक्ति पत्र आपको दी जारी है नए जीवन की शुरू आते हैं पर केवल दो बाते कहकर मैं अपनी बात को समाब करूंगा पहली बात सदेव यह सोचते रहना कि क्या नया प्रयोग में कर सकता हूं अपने जीवन में कौन सी नहीं सोच विचारधारा उत्पन कर सकता हूं और उसे क्रियान में कर सकता हूं इनोवेशन इस की टू सक्सेस और दूसरी बात यह सदेव याद रखना कि दिन की महनत के बाद जब हम बिस्तर में सोने जाते हैं यह सदेव रयाद रखना जो अंग्रेजी में कहावत है कि the softest pillow सबसे नरम तक क्या सिर के नीचे the softest pillow is a clear conscience अपनी आत्मा को सदेव साफ रखना इनी शब्दों के साथ आपको बहुत बहुत बदाई बहुत बहुत धन्यवाद